हम अपनी लाइफ में जो भी करते हैं ना, चाहे वो अच्छा हो या बुरा, कभी व्यर्थ नहीं जाता। हेलो जी, वेलकम सभी को प्यार भरा नमस्कार। मैं हूं Trapti और ये है हिन्दीकहानियां चैनल। अक्सर लोग ये सोचते हैं किसी की मदद करने से पहले कि अरे जाने दो ना, हमें क्या मिलेगा, लेकिन नहीं, ऊपर वाला सब देख रहा है और वो आपके अकाउंट में आपकी पुण्यवाणी को ऐड ज़रूर करता है। अगर आपने किसी की मदद की है तो मान कर चलिए कि जब कभी आप पे संकट आएगा तब वही पुण्यवाणी आड़े आ जाएगी और आपको संकट से ज़रूर बचाएगी और आपको सुरक्षित रखेगी। आइए ये कहानी सुनते हैं। बरसात जोर से चल रही थी। उस भयंकर बारिश में एक लड़की मस्ती करते हुए हाथ को पानी की बूंदों से भिगोते हुए अपनी मम्मी से बोली, मम्मी पेड़ पौधे हरियाली का मज़ा लेने के लिए Long Drive पर चलो, मौसम बहुत अच्छा है। घर पर बैठकर क्या करेंगे, बाहर घूमने जाएंगे तो जंगल की, पहाड़ों की, बाग बगीचों की हरियाली देखने को मिलेगी। रीमा ने कहा, अपने पापा को बोलो। उस बच्ची ने पापा से कहा, पापा चलो ना, Long Drive पर चलते हैं। उसके पापा तैयार हो गए। रीमा ने नौकरानी को भी कहा, तुम भी हमारे साथ चलो। चंपा बोली, मालकिन मुझे तो जल्दी से काम निपटाकर घर जाना है, मेरी झोपड़ी की छत से बारिश में पानी टपकता है, मेरी झोपड़ी पानी से भर गई होगी, मुझे घर जाकर वो पानी बाहर निकालना है, राशन की व्यवस्था नहीं है वो भी करनी है, मुझे तो इस Long Drive पर चलना होता है। रीमा ने और उसके पति ने एक दूसरे को देखा और सोच लिया कि चंपा को अपने साथ गाड़ी में बिठाकर ले जाएंगे और उसकी हेल्प करेंगे। गाड़ी से चंपा के साथ नीचे उतरे। सबसे पहले झोपड़ी का पानी बाहर निकलवाया, बाजार से बरसाती लाकर झोपड़ी को ठीक किया ताकि पानी घर में ना आए। राशन पानी की व्यवस्था करी और रीमा ने किचन में जाकर अल्पाहार बनाया और सबसे पहले चंपा के पति और उसके बच्चों को खिलाया। फिर तीनों वापस अपने घर पर आ गए। यह है Long Drive. अगर आपने भी अच्छे कामों की Long Drive कर ली तो आपका भविष्य सुरक्षित हो जाएगा। जैसे गाड़ी को एक्सीडेंट होते ही उसमें लगे बैलून फूलकर हमें सिक्योर रखते हैं, सीट बेल्ट लगाने से हमारा जीवन भी सुरक्षित रहता है। वैसे ही अच्छे और नेक काम से आपकी ज़िंदगी भर के लिए सुरक्षा का बेल्ट लग जाता है और आप सुरक्षित रहते हैं। खुद भी जिए और दूसरों को भी जीने दें। ज़िंदगी का असली मज़ा दूसरों को मज़ा देने में ही है। तो कैसी लगी ये कहानी और इसका विचार COMMENT करके बताइएगा। चैनल पर नए हैं तो बेल बटन दबाइए और SUBSCRIBE ज़रूर कर दीजिए मेरे चैनल को, जिससे आपको नोटिफिकेशन मिलेगा सबसे पहले। LIKE करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलेंगे नई कहानी और नई सीख के साथ। धन्यवाद।